गाइस, जैसा कि आपको पता है कि अभी विंटर सीजन है और अगर आपका मन बन रहा है कोई भी बर्ड लेने का, स्पेशली आपको अगर लेना है zebra finches, तो उन्हें लेने से पहले आपको ये वीडियो ज़रूर देखनी चाहिए। नमस्कार दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। आज इस वीडियो में मैं बात करूंगा कि आप एक हेल्दी zebra finches का पेयर कैसे खरीद सकते हैं, स्पेशली विंटर में। विंटर सीजन में आपको कौन कौन सी बातों का ध्यान रखना पड़ता है, इन चीज़ों के बारे में आप बात करूंगा आपसे। तो आपको ये वीडियो पूरे एंड तक देखनी है ताकि आपको पता चल जाए कि कौन से zebra finch जो है वो बीमार है और कौन सा हेल्दी है। तो पहले पॉइंट की हम बात करते हैं। सबसे पहले देखिए, मैं आपको बताता हूँ कि जो zebra finches होते हैं काफ़ी प्रोएक्टिव होते हैं। इधर उधर आपको दौड़ते हुए कूदते हुए मिल जाएंगे, उड़ते हुए दिख जाएंगे आपको। ये ये कभी शांत बैठने वाले परिंदे होते ही नहीं है, ठीक है। ये होती है इनकी पहली खासियत। और ये फूल के नहीं बैठते, ठंड में भी ये ज़्यादा फूल कर नहीं बैठते हैं, एकदम नॉर्मली रहते हैं। जैसे कि अभी भी ठंड है, लेकिन आप मेरे zebra finches को देखिए, एकदम फूले नहीं है ये। और अगर आपको कोई फूला हुआ बर्ड दिख जाए जो पर फुलाकर बैठा हो, तो वो तो हंड्रेड परसेंट बीमार है। चाहे वो थोड़ा सा फुलाकर बैठा हो या चाहे ज़्यादा फुलाकर बैठा हो, वो उसकी आज नहीं तो कल नहीं तो परसों उसकी डेथ होनी होनी है। तो वो आपको zebra finch नहीं लेना है। जो फूल कर बैठा हो वो zebra finch आपको नहीं लेना है। और अगर आपको कोई zebra finch दिख रहा है जो फूल कर नहीं बैठा, उसके पास जाइए, फिर उसके आंखों को चेक कीजिए। जो हेल्दी फिंच होगा उसकी आंखें एकदम चमक रही होगी, शाइनी होगी, ठीक है। और उसकी आंखें शाइनी है, लेकिन आपको उनकी आंखों में ये भी चेक करना है कि आंखों से कुछ ड्रॉपिंग्स बाहर तो नहीं निकल रही, मतलब एक आंसू टाइप का पानी टाइप का निकलता है इनके आंखों से। अगर वो पानी निकल रहा है उसका मतलब उससे नज़ला है, जुकाम है, तो वो बर्ड भी आपको नहीं लेना है। आपको उसकी नाक पे भी देखना है कि नाक से भी ऐसा कुछ पानी सा तो नहीं निकल रहा। अगर नाक से और आँख से अगर पानी निकल रहा है उसके, तो वो एक साइन है अनहेल्दी zebra finches का, वो एक हेल्दी zebra finch नहीं है। तो भी आपको अवॉइड करना है, वो आपको नहीं लेना है। फिर हम बात करेंगे यहाँ पे इनके पाँवों की। अगर आप इनके पाँव को ढंग से चेक करेंगे, पाँव को और चोंच को, तो बिल्कुल इनके पाँव ना एकदम स्लीक से होते हैं, इनमें कोई खुरदुरापन नहीं होता, ठीक है। लेकिन अगर आपको इनके पाँव में और नाक में अगर कुछ खुरदुरापन दिखे तो उसका मतलब उनको माइट्स है, स्केली माइट्स बोलते हैं उसे, जो कि उनके चोंच को, उनके पाँव को ख़राब कर देती है, ठीक है। एकदम इनके चोंच को जो है ना एकदम सैंड सा बना देती है, ठीक है, धूल धूल सा बना देती है इनके चोंच को, वो भी आपको नहीं लेना। फिर उसके बाद आप इनको जाए फेदर्स पे, इनके फेदर पे आप जाएंगे तो अगर आपको पूंछ, उसकी पूंछ निकली हुई दिखी, ठीक है, पूंछ निकली हुई दिखी या फिर सर के पीछे से गर्दन से इसके बाल गायब है, तो आपको वो चीज़, मतलब वो zebra finch भी आपको नहीं लेना, क्योंकि वो अनहेल्दी है, वो ख़राब बच्चा है, ठीक है। जो ख़राब zebra finches होते हैं उनके पर ढंग से नहीं आते, उनकी पूंछ नहीं आती ढंग से, उनके गर्दन के साइड पे भी आ, मतलब फेदर्स नहीं आते। खैर मुझे खुशी है कि आ, मेरे पास हेल्दी zebra finches हैं और उन्होंने नेस्ट भी बना लिया है। तो जल्दी अगर आपको ब्रीडिंग टिप चाहिए हो और आपको नेस्टिंग मटेरियल के बारे में जानना हो तो इसके बारे में मैं आपको वीडियो बना दूंगा। तो आपको आ, बोलना है कमेंट में कि आपको कौन से टॉपिक पे वीडियो चाहिए। खैर अभी बात करते हैं हम इनके हेल्थ पे। फिर आपको अगर आप देखेंगे उनको पकड़ के पकड़ कर उनके वेंट को चेक कीजिए। अगर वेंट के वहाँ पे ड्रॉपिंग्स, गीली गीली सी ड्रॉपिंग्स दिखे, मतलब वेंट क्लियर ना हो, वेंट पे अगर बाल नहीं हो, ठीक है, और वेंट, वेंट से अगर कुछ ग्रीन ग्रीन सा ड्रॉपिंग अगर आपको निकलता हुआ दिखे, वेंट के पास गंदगी दिखे, तो वो बर्ड भी हेल्दी नहीं है, वो बर्ड मतलब बीमार है, उसे लूज मोशन लगे हुए हैं, तो आपको वो बर्ड भी अवॉइड करना है, ठीक है। साथ में आपको उसकी हेल्थ भी चेक करनी है। तो अब आप पूछेंगे कि हेल्थ कैसे चेक करें इनकी, तो आप सिंपली उनको पकड़िए और अगर उनके रिब केज का जो लाइन है वो ज़्यादा ही उभरा हुआ आप अगर आपको दिखा तो उसका मतलब वो परिंदा जो है, वो फिंच जो है कमज़ोर है, ठीक है, वो फिंच आपको नहीं लेना है। फिंच आपको वो वाला लेना है जिसके रिब केज का जो हड्डी है, रिब केज की जो हड्डी है वो आपको ढंग से पता ना चले, आपको थोड़ा पता चलेगा, मतलब ऐसा भी नहीं कि बिल्कुल उभरा हुआ हो, ठीक है, उभरा हुआ नहीं होना चाहिए वो। खैर यही तो कुछ पॉइंट्स थे जो आपको ध्यान रखने हैं। पहला मैंने आपको बताया कि फूल कर नहीं बैठना चाहिए फिंच। दूसरा मैंने आपको बताया कि इनके आंखें चमकदार होनी चाहिए, ठीक है, डल सी इनकी आंखें नहीं होनी चाहिए। तीसरा मैंने आपको बताया कि इनकी आंखों से ड्रॉपिंग्स नहीं आनी चाहिए या फिर कोई इनके नाक से ड्रॉपिंग्स नहीं आनी चाहिए। खैर बीच में ये हमारे मिट्ठू आकर बैठ गए यहाँ पे। यार ये बहुत परेशान करते हैं जब मैं इनको छोड़ता हूँ, मतलब खुले में, तो ये कभी zebra finches को परेशान करते हैं, कभी वजीज को परेशान करते हैं, इधर उधर घूमते रहते हैं। खैर अभी तो ये चला गया, इन पे फोकस करते हैं। और मैंने आपको बताया था इनके पाँव पे आप, आपको चेक करना है, पाँव और चोंच पे, कि इनके पाँव और चोंच खुरदुरे ना हो, क्योंकि खुरदुरे अगर हुए तो उसका मतलब है कि आपके बर्ड को स्केली माइट्स है। साथ में मैंने वेंट की भी बात की, अगर आपके बर्ड की जो वेंट गीली है या फिर वेंट पे बाल नहीं है तो वो उसको लूज मोशन लगे हुए हैं, तो वो बर्ड भी आपको नहीं लेना। फिर मैंने आपको बताया कि इनके गर्दन के पीछे या फिर इनके पूंछ अगर नहीं हो, फेदर्स ना हो उन जगहों पे, तो वो भी आपको बर्ड नहीं लेना। ये कुछ TIPS थे मेरे आपके लिए। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि ऐसे वीडियोस आपके लिए ला सकूँ।